हाँ वावलपूर से खेल है बहुत अच्छा लगा और लाहूर के एक लड़की ते उससे भी खेला है मैंने लाहूर से आई हूँ फाइटर हूँ और मैंने सिल्वे मेडल जीदा है रहीम यार खान में मनकद होने वाली सोना टाइकवांडो जूनियर चैंपियंशिप के आखरी रोज दो उंगलियों पर फुश अपस लगाने का शानदार मुझाहरा तीन सूगों के संगम पर लगाया गया ये मिला एस एफसी कोट माची ने लूट लिया स्पोर्ट जमनेजियम रहीम यार खान में तीन रोजा चैंपियंशिप के आखरी रोज बहावल पुर के नौँमर ताइकवांडो खिलाडी मुहम्मद लुक्मान अर्शिद ने एक हाथ की दो उंगलियों पर फुश अपस लगाकर सब को हैरान कर दिया इस बड़े मेले का हित्माम वर्ल्ड चिल्टरन स्पोर्ट कमेटी और जिले इंतिजामिया ने किया था चीफ और्गनाईजर शकील यूसफ थे जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं सोने चांदी और कांसी के सबसे ज्यादा तमगे जीत कर FFC गोट माची की टीम फाते करार पाई आखरी रोज जिन दिगर टीमों के खिलाडियों ने नुमाया कारकंटगी दिखाई उनका तालुक गुजरावाला, सैसलाबाद, कराची, लाहोर, मुलतान और मेजबान रहीम यारखान सादिकाबाद से था मुख्लिफ शहरों से आने वाले बच्चों ने इस इवन्ट को खूब इंजुआए किया मेरा नाम अरीमरान जिंजुआ है और मैं सेब्सकेट ने विंग किया है और मैं 32 माइनस केजी में मैंने फाइट किया है और हमारे सार का नाम है नदीम अली जिंजुआ और मैं गाजी टाइक वांडो क्लब से हूँ और मैं फाइटर हूँ और मुझे यहां पर आके बहुत अच्छा लगा यहां का इन्वार्मेंट भी बहुत अच्छा था थैंक यू जी में नाम शावेज मौमिन है मैं लाड डिविजन से हूँ सन अधीम अली जिंजुआ हमारे कोच हैं और गाजी टाइक वांडो क्लब से हूँ मैं और मैंने सिल्वर मैडल जीता है 40 से 44 तक के वेट मैं और यहां आकर बहुत अच्छा लगा हम सब दोस्ताने बहुत अच् पताल जिरान रहेंगे मुख्तलिफ महमान टीमों के कोचिस और आफिशल्स भी एहल रहीम यारखान की पूर जोश मिजबानी से मुतासर नजर आए मेरा ना मुख्तलिफ फैसल खान है मेरा तालुक हिदराबाद से एगा और मैं हिदराबाद में भी कोचिंग करता हूँ कराची में भी कोचिंग करता हूँ हमें बहुत खुशी हुई कि हम यहां इतनी दूर आये लेकिन हमें इस चीज़ का बिल्कुल फील नहीं हुआ कि हम इतनी दूर आने के बार हमें किसी किसी कोई फैसलिटी या कोई ऐसी चीज़ में असर नाई हो ग्रेंड मास्टर नदीम स्वहानी, शकील यूसफ, अरशद मुबारक और वसीम बड़समेद पाकिस्तान टाइकवांडो एसूसियेशन के बड़े खिलाडियों ने मकाबलों में जज़िस की जिम्मेदारिया निभाईी आल पाकिस्तान, सोना, कौमी यकजिती, टाइकवांडो जूनियर चैंपिनशिप के दूसरे रोज, कराची, लहोर, भावलपुर, गुजरावाला, रहीम यारखान और सादिकाबाद के खिलाडी च्छाए रहे कमसिन फाइटर्ज ने पूर जोश अंदाज में अपने फन के जोहर दिखाए रहीम यारखान इस्पोर्ट जमनाजियम में मुक्लिफ कैटेगरीज के लिए लड़कों और लड़कियों ने खूब जम कर फाइट की इस तुरान मुक्लिफ सनी महारतों और जिसमानी लचक के बेमिसाल मुझाहरे देखने में आए कमसिन बच्चों और नौ उमर लड़कियों की टाइकवांडो फाइट का अंदाज भी काबले दीथ था मुलक के मुख्लिफ शहरों से आने वाले बच्चों ने तीन सूपों के संगों पर मुनकदा इस चैंपियर्शिप को याददार इवन्ट करार दिया मेरा नाम अरीबा फात्मा है और मैं ताइकवांडो के चैंपियर्शिप में आई हूँ सेकंड मैडिल बना मेरा नैशनल फाइट है और मेरा वेड जो कैटिगरी है माइनस 49 है यहां पर इंजॉइ भी हो जाता है और फिर यहां पर फाइट वगेरा भी होती है और मैं फिप्टीन एर से करती हुए आ रही हूँ माशाला और अभी भी कादी रही हूं कराची की टे मैं हैं फाइटर हूं और मैंने सिल्वे मेडल जीत है मैं ने अमनе जहनगीर इन फाम लवकार मैरा वेड केट केटर यही 52 है में मैंने 52 हूँ और मैंने अलहमदूल्ला जीत है और मैं फाइटर हूँ और मेरा गाजी ताइकॉंडो सेू हूँ मैं सर नदीम अल physician हो हमारे सर ह एफ एफ सी गोट माची के अबदुल्ला काशिफ, गुज्रावाला के शाहजे बट, रहीम यार खान की हजाइका, सादिकाबाद की हादिया जवेद और अरशिया फात्मा ने गोल्ड मेडल्स जीते दूसरे रोज के महमाने खसूसी, फोजी फर्टिलाइजर कंपनी के डिप्टी मेनजर एडमन, लेफ्टिनेट करनल रिटार्ड एहतशाम गुल थे उन्होंने दीगर महमानों के हमरा बच्चों मेडल्स तक्सीम किये वर्ल्ड चिल्डरन स्पोर्स कमेटी, जिलह इंतजामिया और एफफसी के तावन से कौमी सदा का ये इंडूर स्पोर्स इवन्ट बच्चों में मार्शल आर्स का शौक बढ़ाता रहा चेंपियनशिप की इफताही तक्रीम में रहीमियार खान चेंबर आफ कामर्स एंड इंडिस्ट्री के सीनियर नाइब सदर मिया साथ हसन महमाने खसूसी थे सोना कौमी यक जिएती जूनियर चेंपियनशिप में मुलक भर से सो से जाइद गिर्स एंड बौाइस टाइकुणो खिलाडी शरीक हुए चेंपियनशिप में बौाइस की आर्ट और गिर्स की पांच टाइकुणो एंड पिम्जा कैटिगरीज के मकाबले हुए इस काम्याब इवन्ट के इनकाद पर वर्ल्ड चिल्टरन स्पोर्स कमिटी की उहदेदारान, जिले इनतजामिया, महकमा स्पोर्स और खास तोर पर चीफ और्गनाईजर शकील यूसफ की काविशों को खूब सराहा गया डिप्टी कमिशनर रहीमियर खान सल्मान खान लोधी ने कहा कि ऐसे इवन्ट्स नई नसल में मकाबले का जजबा और आगे बढ़ने का जोश बढ़ाते हैं इस इवन्ट की खास बात ये थी के पाकिस्तान में पहली मरतबा टाइकवांडो एक्सपो का इहतमाम भी किया गया जिससे टाइकवांडो को खिलाडियों को जदीद और दोर हाजर की टाइकवांडो टेकनीक के बारे में आगाही हासल हुई झाल